हेलो दोस्तों, आज चले हम वी एल सी सी का स्किन वाइटनिंग फेशियल करने जा रहे हैं हमारे क्लाइंट का। देखिए इसमें भी बिफोर आफ्टर दिख रहा है, ये फेशियल में पहले कैसा था अभी कैसा है, और ऐसा ही हम अपने क्लाइंट को भी करने जा रहे हैं। इतना ही ग्लो देंगे और कैसे करना है विस्तार से बताऊंगा। शुरू से लेकर लास्ट तक ये वीडियो आपको देखना है, वीडियो मिस नहीं करना। फेशियल करने का ईजी तरीका आप लोगों को मैं सिखाने जा रहा हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले आपको ये फेशियल करने से पहले हेयर बैंड लगाना है, या आप हेयर पट्टी आता है वो भी लगा सकते हो। ये देखिए दोस्तों, ये फेशियल क्लीनर है, फर्स्ट नंबर है ये। अब इसको आपको लगाना है। पहले स्प्रे करो, थोड़ा क्लीन कर लो फेस को, क्योंकि जो फेस को डस्ट या ऑयलीपन रहेगा वो पहले क्लीन करना है आपको। तो दोस्तों चलिए लगाते हैं हम क्रीम। ये देखिए आराम से अच्छे से पूरे स्किन में पहले थोड़ा थोड़ा लगा लेना है इसको। और ध्यान रहे आपके क्लाइंट के आँखों में और मुंह में ना जाए ये क्रीम। कुछ साइड इफेक्ट नहीं होता, फिर भी आपको इसको सेफ करके ही करना है, जाना नहीं चाहिए आँखों में। और ये जो क्लीनर है इसको आप सिर्फ दो मिनट ही करना है, पहले फेशियल में दो मिनट करना है। तो आपको अच्छे से करना है, फिंगर से करना है, फिंगर से, और आराम से करिएगा, ज़्यादा ये नहीं है, दो मिनट लगेगा। और इसमें आपको रोज़ वाटर बहुत ज़रूरी है। ये देखिए ये रोज़ वाटर है, आप कोई भी कंपनी का अच्छा रोज़ वाटर ले लीजिए। रोज़ वाटर फेशियल में बहुत इम्पोर्टेंट होता है। ये देखिए इसको कॉटन से क्लीन कर दो। ये देखिए अच्छे से कॉटन से ही क्लीन करना है। आप इसको टॉवेल से मत ये करिए, नहीं तो स्किन को क्या इससे करने से सॉफ्ट होता है ना स्किन। ये देखिए क्लीन हो गया दोस्तों अच्छे से। अभी इसमें आप थोड़ा सा पानी मार के टिश्यू पेपर लेके जैसे भी आपको क्लीन करना है कर सकते हो। हाँ दोस्तों देखिए ये फेशियल स्क्रब है, इसको आप पाँच मिनट करना है, पाँच से सात मिनट, ठीक है। चलिए अभी हम इसको अप्लाई करते हैं। ये देखिए थोड़ा थोड़ा ऐसे स्किन को लगा देना है आराम से, और इसको ज़्यादा प्रेस करके स्किन को नहीं करना, क्योंकि इसमें जो बारीक बारीक दाने होते हैं ये आपके क्लाइंट को लग सकता है, और आराम से करना है।
देखिए इसमें भी रोज वाटर आपको लेना है और आराम से, ये देखिए ये फिंगर है ना, ये फिंगर से ही आपको ऐसे करना है, ज़्यादा प्रेस करके घिसना नहीं है, आराम से करना है। ये देखिए अब यहाँ पे हाथ आएगा तो हमारा ये फिंगर ऐसे चलना चाहिए। ये देखिए ऐसे ही आपको करना है। ये यहाँ पे दोनों तीन फिंगर से ही आपको फेशियल करना है। ये देखिए आप इसमें कान का भी थोड़ा क्लीन करना है। ये अभी हमारा पाँच से सात मिनट हो गया है, आपको पाँच से सात मिनट ही रखना है। चलिए अब हम इसको क्लीन करते हैं। ये कॉटन है, सबसे पहले आपको आँख के पास का क्लीन करना है। ये देखिए, और कभी भी आपके क्लाइंट को बोल के रखना है कि आप आईज जो है ना, आँख क्लोज रखना है। देखिए अब फिर उसके बाद यहाँ से ऐसे लेके आराम से क्लीन कर देना है कॉटन से। दोस्तों ये स्टेप थ्री है हमारा स्किन वाइटनिंग facial cream. चलिए अब इसको अप्लाई करते हैं। ये देखिए को ऐसा ही लेना है, फिंगर से प्रॉपर अप्लाई कर देना है। चलो ये भी अप्लाई हो गया। ये रोज वाटर, ये क्रीम को भी दोस्तों आपको पाँच से सात मिनट, उससे ज़्यादा नहीं। और ये क्रीम में हमको अभी स्टीम देना है, जिसको हम वाफ बोलते हैं, इसमें स्टीम देना है। और सेम प्रोसीजर जैसे मैंने आपको बताया कि आपको कैसे करना है, यहाँ का फिंगर यहाँ से ऐसे, और ज़्यादा आप आँख के पास मत घिसिए क्योंकि ये क्रीम आँख में जाएगी, कुछ साइड इफेक्ट नहीं होता, फिर भी आँख में नहीं जाना चाहिए, उसको आपको सेफ रखना है वो चीज़ का। आपको इजी तरीका बता रहा हूँ, अच्छे से करिए, स्मूथ हाथ से अच्छे से हो जाएगा फेशियल। ये देखिए अभी आपको स्टीम देना है प्रॉपर, और अपने क्लाइंट को बोलना है कि थोड़ा फेस को ऐसे घुमा के लेना है पूरे स्किन में, और इसको तीन से चार मिनट, दो से तीन मिनट ऐसा मतलब स्किन को वाप देना है प्रॉपर। ये देखिए पूरे स्किन को वाप देना है, कहीं पे छूटना नहीं चाहिए। देखिए तीन से चार मिनट बस। फेशियल में स्टीम देना बहुत ज़रूरी है, स्टीम ज़रूर दिए देना है आपको, उससे ज़्यादा इफेक्ट आता है, रिजल्ट आता है। अब स्टीम हमारा कंप्लीट हो गया है। उसके बाद आपको एक मिनट तक ऐसे करना है अच्छे से। एक मिनट जब हो जाए तो उसके बाद क्लीन करना है आपको। यहाँ से फिर से वैसे ही जैसे बताया मैंने, आँख के पास क्लीन करना है, ध्यान रखना है ये चीज़। कॉटन से अच्छे से क्लीन करना है पहले क्रीम को। दोस्तों ये फेशियल जेल है, स्टेप फोर है स्किन वाइटनिंग। चलिए इसको भी हम अप्लाई करते हैं। क्लाइंट ये लिया, अच्छे से इसको अप्लाई करना है। इसको भी पाँच से सात मिनट, मतलब टोटली आपको फेशियल में एक एक से एक घंटा और पंद्रह मिनट बस समथिंग इतना ही, सवा घंटा, ज़्यादा नहीं। फेशियल पे उतना ही टाइम लगता है अच्छा फेशियल करने के लिए। दो घंटा भी लगता है, अलग अलग फेशियल के टाइप्स होते हैं। ये आपको ये वाला फेशियल जो हम कर रहे हैं, ये आप एक से सवा घंटे में अच्छा फेशियल, आप अच्छा रिजल्ट अपने क्लाइंट को दे सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, आपको जैसे मैंने बताया फिंगर से ही करना है और ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा सात मिनट, पाँच पाँच से सात मिनट जैसे बता रहा हूँ, सात मिनट से ज़्यादा नहीं करना है। कुछ होता नहीं है बट ठीक है, आपको आपका टाइमिंग जो किट का है उसके हिसाब से बता रहा हूँ फेशियल। ये देखिए ऐसे कर रहा हूँ, आपको ऐसे ही करना है और ये थ्री फिंगर से ही करना है पूरा फेशियल। अभी हमारा ये भी कंप्लीट हो गया है। इसको क्लीन करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया पाँच से सात मिनट हमारा कंप्लीट हो गया है। चलिए अब हम इसको क्लीन कर कॉटन, आप देख सकते हो कैसा रिजल्ट आया है, कैसा दिख रहा है, कितना बेहतरीन ग्लो आ गया है।
और अपने क्लाइंट पे ज़रूर उसको ट्राई करिए, अच्छा रिजल्ट दो अपने क्लाइंट को। और हमें भी आपका ऐसा ही प्यार देते रहो कि हर चीज़ में जितना इसके रिलेटेड है सभी लेके आऊँ आप तक। हेयर कट, ये फेशियल, क्लीन अप जो भी है आराम से लाऊंगा सब। लेकिन सबसे पहले सीखने वाले का इम्पोर्टेंट होता है हेयर कट और बियर्ड करना, फिर उसके बाद बाकी का काम आप आराम से सीखो। ये देखिए दोस्तों, स्टेप फाइव है, फेशियल पैक है, स्किन वाइटनिंग। अभी इसको आपको वाटे में लेना है, ये ब्रश है, ब्रश से लगाना है। अब इसको मिक्स करना है, अच्छे से इसको मिक्स कर लो वाटी में। देखिए अभी इसको अप्लाई करना है, देखिए प्रॉपर लगाना है। और इसको आपको बीस से पच्चीस मिनट रखना है दोस्तों। ये दस मिनट पाँच मिनट को नहीं है, ये लास्ट है। इसको फेस पैक बोलते हैं, तो इसलिए इसको बीस से पच्चीस मिनट रखना है। ये देखिए कैसे लगा रहा हूँ, ऐसे ही आपको लगाना है स्किन में। ये देखिए अच्छे से अप्लाई करना है, स्किन कहीं भी छूटना नहीं चाहिए जहाँ पे स्किन दिख रहा है। यहाँ पे आईब्रो के पास भी लगाना है। जैसे मैंने आपको बोला स्किन बचना नहीं चाहिए, पूरे में लगाना है। खाली आपको आँख जो है उसको बचा के ही करना है, आँख में नहीं जाना चाहिए। ये देखिए हो गया। अभी आप इसको कान में भी लगा दो, क्योंकि स्किन में करने के टाइम में कान में भी ज़रूरी है। जब आप फेशियल करते हो तो कान में भी क्रीम लगना चाहिए, वो भी इम्पोर्टेंट है कान में भी। ये स्पंज है दोस्तों, आपको थोड़ा थोड़ा इसको क्लीन करना। और हमारा जैसे आपको बताया मैंने बीस पच्चीस मिनट, वो टाइमिंग पूरा कंप्लीट हो गया है। और जैसे जहाँ पे सूखा नहीं है, सूख गया है, वहाँ पे आप स्प्रे कर लीजिए। ऐसे देखिए, ऐसे स्प्रे करना है। बंद।
वो बराबर क्लीन कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, हमारा फेशियल कंप्लीट हो गया है। कैसा लगा देख सकते हो आप।
Closed doors, I'm a fool for your love.